Hello everyone, आज मैं आपके लिए कोई रेसिपी नहीं लेकर आई हूँ। आज मैं आपको बताने जा रही हूँ कि Matka हमें अपने घर में क्यों रखना चाहिए, इसके क्या फ़ायदे हैं और इसको किस तरह से पहली बार हमें यूज़ करना चाहिए ताकि पानी हमें इससे बहुत ठंडा मिले और इसके सारे बेनिफिट्स हमें मिले। मिट्टी के बर्तन यानी घड़े का या मटके का पानी पीने के बहुत सारे बेनिफिट्स हैं। सबसे पहला कि इससे गला ख़राब नहीं होता। फ्रिज का पानी अक्सर हम पी लेते हैं या बच्चे पीते हैं तो जल्दी से गला ख़राब हो जाता है, और क्योंकि आजकल कोविड का टाइम है और गला ख़राब होना यानी सबसे ज़्यादा खतरा, तो आप ज़रूरी ही अपने घर में Matka रखें और मटके का पानी पिएँ और इससे हमारा पी एच लेवल बैलेंस रहता है और साथ ही इससे कैंसर का खतरा भी बिल्कुल कम हो जाता है। मिट्टी के बर्तन को लेने से पहले सबसे पहले जब आप लेने जाते हैं तो उसको इस तरह से चारों तरफ से बजा कर देखिए, हल्का हल्का सा हाथ मार के इस तरह से आपको पता लग जाएगा जहां इसकी आवाज़ में एक खनक होती है, जहां अगर ये Matka क्रैक होगा या कहीं से टूटा हुआ होगा तो इसकी आवाज़ फ़र्क होगी, यानी हल्की सी मोटी हो जाती है वहाँ पर। तो आप इस तरह से चेक करके ले लें और वहाँ पर ही आप इसमें पानी डालकर वो चेक करके देते हैं ताकि कहीं से लीकेज हो तो आपको दोबारा से उसको वापस ना करना जाना पड़े। और जहाँ से आपको ये मिट्टी के बर्तन मिलते हैं वहीं से ही आपको ये इस तरीके का पानी भरने का भी मिल जाता है, जिसमें आप पंछियों के लिए पानी भरकर अपनी छत पर या अपनी कहीं भी किसी दीवार पर ज़रूर रखें, क्योंकि गर्मियों में पंछियों को बहुत ज़रूरत रहती है पानी की। और मटके को अगर आप इस तरीके से नल वाला लेंगे तो ज़्यादा अच्छा है ताकि बच्चे इसमें झूठे हाथ या फिर बर्तन ना डालें या गिलासी ना डालें, क्योंकि कई बार होता है बच्चे अगर इसमें झूठे हाथ या झूठा पानी डाल देते हैं तो इसका पानी ठंडा होना बंद हो जाता है। आप ये ध्यान रखें। और अब मैं पहले मटके को इस तरह से सिंक में रख के अच्छे से इसे पहले बाहर से धो लूँगी और फिर इसके अंदर पानी डाल करके इसके अंदर मैं हाथ डालकर इसे अच्छे से मलकर धो लूँगी ताकि इसमें जो भी नीचे मिट्टी बैठी हुई होगी वो अच्छे से निकल जाएगी। आप ध्यान रखें, पहली बार जब हम इसे धो रहे हैं तो हम इसमें अच्छे से हाथ डालकर धो सकते हैं, लेकिन जब आप इसे एक बार यूज़ करना स्टार्ट कर देते हैं तो उसके बाद आप इसमें कभी भी हाथ डालकर ना धोएं। और इसे हमें बिल्कुल सादे पानी से धोना है। इसके अंदर हमें जूना, सरफ या साबुन बर्तन धोने का बिल्कुल भी नहीं लगाना है। और ये देखिए, मैंने इसे सब तरफ से, बाहर से भी और अंदर से भी अच्छे से वॉश कर लिया, अच्छे से धो लिया है। और इसके अंदर जो भी मिट्टी वाला पानी था वो मैंने गिरा दिया है और अब मैं इसमें पानी डाल रही हूँ। इसे हमें पूरा भरना है मटके को, क्योंकि अब हम इसे भर करके रख देंगे तकरीबन चौबीस घंटे के लिए, यानी पूरे एक दिन के लिए आप इसे भर कर रख दें। कोई भी मिट्टी का बर्तन अगर आप अपने किचन में यूज़ करते हैं, जैसे कोई अगर आप तवा लाते हैं या कुकर या हंडिया जिसमें हम खाना बना सकते हैं, किसी भी बर्तन को यूज़ करने से पहले आप उसे चौबीस घंटे के लिए पानी में डुबो कर रख दें, यानी एक बाल्टी में, बड़ी बाल्टी में पानी डालें, उसके अंदर वो बर्तन डुबो के रख दें और फिर उसके बाद चौबीस घंटे उसमें डूबा रहने दें। उसके बाद आप उसे निकालें, साफ़ पानी से धोकर फिर उसे सुखा लें, फिर उसके बाद आप उसे यूज़ कर सकते हैं। उससे क्या होगा कि जब आप उसे गर्म करेंगे तो वो जल्दी से टूटेगा नहीं। और ये जो Matka है, जब हम इसका ये पानी गिरा देंगे उसके बाद जब हम इसमें साफ़ पानी भरेंगे तो ये इसमें बहुत बढ़िया और ठंडा पानी मिलेगा हमें। ये Matka मैंने पूरा पानी से भर दिया है और अब इसका ढक्कन भी अच्छे से धोकर मैं इसके ऊपर रख दूँगी और इसे चौबीस घंटे के लिए मैं किचन के स्लैब पर ही रख रही हूँ। और ये जो हमने पंछियों के लिए लिया था पानी भरने के लिए, इसे भी मैंने अच्छे से धोकर और भर कर रख लिया है और इसे मैं ऊपर छत पर रख दूँगी।
और ये देखिए, इस मटके को तकरीबन भरे हुए पूरे चौबीस घंटे हो चुके हैं और इसमें आप देख सकते हैं पानी पहले से काफ़ी कम हो गया है। मैंने पूरा भर कर रखा था क्योंकि पहली बार जब आप मिट्टी के बर्तन में पानी भर कर रखते हैं तो मिट्टी काफ़ी सारा पानी एब्जॉर्ब करती है। लेकिन आप चेक कर लें कि मटके के आसपास पानी नहीं गिरा होना चाहिए। अगर मटके के पास में या नीचे कहीं पानी गिरा हुआ है या मतलब लग रहा है आपको कि मटके में से लीक कर रहा है, तो हो सकता है कि मटका आपका क्रैक हो, तो फिर वो आपको यूज़ का नहीं है, यानी उसको आपको डिस्कार्ड करना पड़ेगा, या तो आपको उसे वापस करना पड़ेगा या फिर दूसरा मटका लेना पड़ेगा। ये देखिए, मटके में पानी का लेवल कितना कम हो चुका है और अब ये पानी हमें डिस्कार्ड करना है। तो इस पानी को मैं फेंकूंगी नहीं, इसे किसी बाल्टी में डाल दूंगी और फिर उसके बाद मैं इसे पौधों में डाल दूंगी। और अब मैं इसे फिर से बाहर से एक बार अच्छे से धो रही हूँ और इसके अंदर मैं साफ़ पानी यानी आर ओ का पानी डाल रही हूँ, एक से दो बॉटल, और इस तरह से पूरा घुमा कर इसे इस पानी को गिरा दूंगी। और अब मैं इसमें आर ओ का पानी डाल रही हूँ। हमें इसमें बिल्कुल साफ़ पानी भरना है। और जब ये मटका पूरा भर गया है तो मैं इसको इस तरीके से स्टैंड के ऊपर रख दूंगी। ये स्टैंड मैं साथ में ही इसके लेकर आई हूँ। अगर आपके पास ये ना हो तो आप किसी भी चौकी पर या फिर किसी भी चीज़ पर आप इसको रख सकते हैं। और इसे ऊपर से मिट्टी के ढक्कन से ही हम ढक देंगे और साथ ही इसके ऊपर मैं गीला करके ये टॉवल डाल रही हूँ। इससे ये मटका ज़्यादा ठंडा रहेगा। अगर किचन में बहुत ज़्यादा गर्मी भी होती है तब भी कोई प्रॉब्लम नहीं है, इसका पानी बहुत बढ़िया और बहुत अच्छे से ठंडा होगा। और मुझे तो इसकी मिट्टी की जो खुशबू है वो सौंधी सौंधी बहुत पसंद है, लेकिन अगर आपको इसकी खुशबू ना पसंद हो तो आप इसमें थोड़े से चावल के दाने डाल दें तो जो मिट्टी की खुशबू होती है वो नहीं आएगी। अगर आपकी किचन में बहुत ज़्यादा गर्मी है या डायरेक्ट सनलाइट आती है तो आप किसी भी चौड़े बर्तन में गीली रेत रख लें, यानी रेत के ऊपर थोड़ा पानी डाल लें, उसके ऊपर मटका रखेंगे तो पानी बहुत ज़्यादा ठंडा रहेगा। आप भी अपनी किचन में मिट्टी का मटका ज़रूर लाएं और अपनी फैमिली को स्वस्थ रखें। और I hope कि आज का वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रहा होगा, और अगर है तो प्लीज़ आप इस वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कीजिए और साथ ही चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें।